सब्सक्राइब करता हुए करता हुए मुझे बहुत खुशी है कि सिल्की आरा टनेल के हाथसे के कारण जो 41 मजदूर फसे हुए थे वो बाहर निकले और उनके जान बची है सभी एजेंसियों ने विशेशुप से पी एमो के मार्गदर्शन में बारस सरकार की सब एजेंसिस उत्तराखंड सरकार और वहा की स्थानिक जनता और सब लोगों ने रात दिन मेहनत की परिश्रम किये अलग पर्याओ पर काम किया और उसके बाद ये सफलता मिली है ये बहुत गहरा संकट था पहली बार इस परकार का अन्बो आया इन लोगों की जान बची उन लोगों को मैं बहुत बहुत शुबका मना शुबेच्चाय देता हूँ और इसमें जान बचाने में जिन जिन भारस सरकार के एजेंसियों ने और राज़स सरकार के एजेंसियों ने और सभी हमारे इंजिनियर्स ते रात दिन अपनी जोखिम लेकर जो काम किया है उन सब को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ उनके आभार वेक्ता करता हूँ ये घटनाने भी हमको सिखाने के लिए बहुत कुछ मिला है अब हम लोग इसके बारे में टरनेल का सेफ्टी आउडिट भी करने वाले हैं और टेकनोलोजी के साथ कैसे हम लोग ज़्यादा सदा अच्छे टेकनोलोजी का उपयोग कर सके ये भी कोशिश करेंगे हिमाले का स्टाटा बहुत ही फ्राजिल है और इसलिए स्वाबाय करुप से वहाँ काम करना भी बहुत कठीन है पर इसके उपर हमको उपाय दुढ़ना होगा हम निश्चित रुप से उपाय दुढ़नेंगे इसी विश्वास के साथ फिर से एक बार जेंजिल लोगों ने स योग किया उनको बहुत बहुत धन्यवाद और विशेश रुप से जो मजदूर है उनके परिवारों को भी मेरी बहुत बहुत शुबकामना है क्योंकि वह विचारे वापस आये हैं हमारे लिए सब के लिए बहुत खुशी की बात है कि अचैनल भाएं कि अचैनल भार जागत किया है और उनके साथ नहीं उन्होंने स्वागत किया है नहीं और मानी हमारे लिए सिंग जी ने और सबी लोग बहार आ चुके झाल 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 झाल